बिस्मिल्लार रख्मान ररहीम असलाम लेकुम डियर स्टुडेंट्स स्टुडेंट्स आज हमारा लेक्चर एट है और आज हमने पढ़नी है सुरफ फता ठीक है सुरफ फता की जो हमारे इस लिबस में आयत कोड की गई है वो 29 है ये आयत थोड़ी लंबी है तो ये एक ही आयत है हम इस लेक्चर में एक ही आयत पढ़ेंगे इसका बामाईनी बामुहावरा तरजमा साथी ग्रामर और इसकी तफसीर पर देखेंगे ठीक है फस्ट स्लाइड पर देखें आयत लिखी हुई है सुरफ फता की आयत नमबर 29 अब इस सेकंड स्लाइड पर आजाएं एक सेकंड स्लाइड पर आयत लिखी गई है ठीक है इसको हम पढ़ते हैं बिसमिल्लाह रुखमार रहीम मुहम्द मुहम्द रसूलाही लल्ह के रसूल है वल्लजीना और वो लोग जो जाने हूँ से साथ या आव िसकी जाते हैं अशिदाओन सऽी है आलल कुफारी कुफार के साथ और जो लोग अल्ला और उसके रसूल के साथ है वो कफार के साथ सक्त है रुहमाओ रहम दिल है बैनाहुम एक दूसरे के साथ आपस में और आपस में क्या है रहम दिल है तराहुम तो उन्हें देखेगा रुकान, रुकू करते हुए सुझादन, सच्दारेज होते हुए यपतगोना, वो तलाश करते हैं पजलन, फजल, मिनलाह, अल하ा वो अलाह का फजल तलाश करते हैं वारिजवानन, और रजामन्दी सिमाहुं उनकी अलामत या उनकी निशानी है फी में वजुही हिम उनके चेहरों पर मिन से आसारी असर असर या फिर निशानी सजूदिन सजदों की दुबारा से इस आयत को देखें हाफ आयत जो है इस स्लाइड में दी गई हाफ आयत नेक्स स्लाइड में ठीक है अब हम इसको देखते हैं तुपारा से इसका बामुहावडा तरजमा करते हैं मौहमद रसूल लाही मौहमद सुल्सल्यम अल्ला के रसूल है वे लजीना मा आहूँ और जो लोग अल्ला और उसके रसूल के साथ हैं आशिदाओ अलाल कुफार वो कफार के साथ तो बहुत सकते हैं रुहामाओ बेनाहूं और वो आपस में रहम देलें आप एक दूसे के साथ रहम देलें तराहम रुकान सुजदन और तुम उनको देखोगे रुकू करते हुए सजदारेस होते हुए यब तगूना फजल मिन लाही वरिजवानन और वो अल्ला का फजल तलाश करते हैं अल्ला की रजामंदी चाहते हैं सिमाहूं फी वजुहिहिं मिन आसारि सुजूद और तुम उनके चेहरों पर सजदों की निशानी देखोगे ठीक है यानि कि जो अल्ला उसके रसुल के साथ होते हैं उनकी यहां पर सिफ़ात बियान की जा रही है अल्ला उसके रसुल के साथ कौन होते हैं सहाबा कराम ठीक है अब उनकी यहां पर सिफ़त बियान की जा रही है कि जो सहाबा कराम हैं वो कफार के मौामले में तो बहुत सकत हैं लेकिन आपस में वो एक दूसरे के साथ रहन दे लें और कहा जा रहा है कि तुम उनको देखोगे रुकू करते हुए सजदा रेज होते हुए और वो जो है सहाबा करम वो अल्ला का फजल तलाश करते हैं अल्ला की रजामन्दी चाहते हैं और उनके चेहरों पर सजदों के नशान होते हैं ठीक है ये उनकी निशानी है अब स्लाइड नमबर तीन पर आजाएं स्लाइड नमबर तीन पर इसी आयत का आदी जो आयत है वो स्लाइड नमबर तीन पर दे गई है ठीक है आयत दंबी थी इसलिए हाफ आयत जो है स्लाइड नमबर दो पर लिखी गई है और हाफ आयद जो है स्लाइड नमबर 3 पर बियान की गई है अब इसको देखें जाली का यही मासालुहुम उनकी मिसाल है कि इनकी मिसाल है जो अल्ला उसके रसूल के साथ है यानि सहाबा अकराम की मिसाल बियान की जा रही है जालिका ये ही मासा लुमं उनकी मिसाल फिट तोडाते तोडात में बी दी गी है वा मासा लुहं और उनकी मिसाल फिट अंजील में भी ब्यान की गई है कजर इन कजर इनका मतलब होते है एक खेती के जैसी अखराजा उसने निकाली शत आहू अपनी सुई फजारा हू फिर उसे मजबूत किया यानि कि रसुल पहसलें की मिसाल यहां पर किस तरह बयान की गी यह एक खेती के जैसी जैसे उस खेती ने अपनी सुई निकाली फिर उसको मजबूत किया फस्ता खलजा फिर वो मोटी हुई फस्ता वा फिर खड़ी हो गई अला पर सुकी ही अपनी जड़ पर यह उजी वो भली लगती है जुरा यानि किसानों को भली लगती है प्यारी लगती है या खुबसूरत लगती है लिया घ्ञीजा ता के घुसे में लाए बेहिम उ खुफार कुफार को या ता के घुसे में लाए उपार को अब इसक दysłब आ मैंसलोहम फित तुराति वा मैंसलोहम फिल अनजील उन की मिसाल यानी सहाबा करां की मिसाल और अल्ला उसके रसूल के साथ जो लोग है उनकी मिसाल जो है ये तो रात में भी बियान की गई है अंजील में भी बियान की गई है और इनकी मिसाल किस तरह से दी गई है रसूल की के एक खेती के जैसी काजर इन अखर अज़ाच कहता हो एक खेती जैसी इसकी मिसाल है खेती है उसने अपने सुई निकाली है फिर उसको मज़बूत किया है फिर उसकी वो मोटी हुई है और पिर अपने जट पर वो खड़ी हो गई है और वो किसानों को प्यारी लगती है बली लगती है, खुम्सूरत लगती है ताके उन काफ्रों को खुसे में लाया जाए अब इस आयत के इहते ताम पर अल्हाइञा बदा फर्मा रहे हैं सहाबा कराम से मॉमिनों से अल्हाइस क्या वदा फर्मा रहे हैं वादOTHओ और वादा करता है अंला, जीना उन लोगों से, जो आमनु आमान लाए हैं, वा आमिलू और आमाल करते हैं, वा अचरे हाथ नेक ये साले। का ठीक है अला तरह किन लोगों से वादा कर रहे हैं मौमिनों से और जो नेक आमाल करते हैं उन से और वादा क्या किया जा रहा है कि उनकी बख्षिश का और अजर अजीम का अब इस आयत के एक दफ़ा दुबारा से देख लेती है स्लाइल नमबर दो पर देखें आयत है अ मुहम्मद रूसलम अल्लाग के रसूल हैं और वो लोक जो उनके साथ हैं आशिद्धाओ अलल कुफार कुफार के मकाबले में सक्त हैं किका कफार के साथ वो इसक्त रवया रखते हैं रुह माओ बेनाहूं और आपसमें वो रहम दी लें तराहम रुकान सुजदन तुम उनको देखोगे रुकू करते हुए और सजदा रेज होते हुए यब तगुना फजलम मिन अल्लाही वरिजवानल वो अल्ला का फजल तलाश करते हैं और अल्ला की रजामंदी चाहते हैं सीमा हम फी वजूही मिन आसारी सुझूद और उनके चेहरों पर जो है सजदों के निशान है निशानी है सजदों की ठीक है या सजदों का नूर है जाली का मासाल हम फी तौराती स्लाइड नमबर तीन पर बाकी आयद जो लिखी लिए इसको देख लिए अब जाली का मासाल हम फी तौराती निकिती में Honors एक सूई निकली फिर उसे कवी कर दिया मश्बूत कर दिया और पीर वो मूटी हो गई और अपने तने पर खरी हो गई है और किसान इसको देखकर कुश हो जाते हैं आनों को वो अच्छी लगती जिए भली लगती जिए प्यारी लगती जिए है कुब सूर्त लगती जिए ताके अला अन की वज़ा से कफार को गुसा दिलाए ठीक है या एर या अनु पर आ अ अल्लाओ तो आ अमिनस्ति श्याले हातमिन से जैसे हमने हाफ आएत का तर्जमा किया है इसी तरह से हम दो स्लाइड में ही इसकी ग्रामर को देखेंगे आए नमबर चार पर जो हाफ आएत दी गई है पहले उसको हम ग्रामर की लिहाद से देख लेते हैं अचा इसमें है मुहम्मद स्लाहिं रसूलberry रसूललाहिं इसमें जो है मुरकभ एजाफी है या वल्ला थीना अल्लाजीना है Allah Zी की जम्मद ठीक है अल्ला जीना होती है और आगे है माहू माह यह मुरकब इजाफी है इसमें जे हापश हुए यह जमीर है आशिदाओ आशिदाओ शदीदन की जमा होती है अला कुफारी अला जो है रफ जर्मे से है रुहमाओ बेनाहू बेना हम ये भी मुरकब इजाफी है और हम इसमें से जमीर है तराहम तराहम ये फिल मुजारे है और हम इसमें जमीर है रुकान सुजदन यब्तगूना यब्तगूना फिल मुजारे मारूफ जमा मुझकर है इसके अंदर से ठीक है यब्तगूना क्या है फेल मुजारे मारूफ जमा मुजक्र है फजलम मिन अल्लाही इसमे से मिन जो है हर्फ जर है वरिजवानन सीमाहुं सीमाहुं मुरकब इजाफी है फी वजुही हिम फी भी हर्फ जर में से है और वजुही हिम मुरकब इजाफी है और वजुही हिम हिम जो है ये जमीर है मिन असारिस सजूद मिन जो है ये भी हर्फ जर में से है असारिस सजूद मुरकब इजाफी है हमारे पास अब स्लाइड नमबर पांच पर आ जाए हाफ आए जो रह गी है उसकी ग्रामर देख लेते हैं झालाइब नंबर पांच पर देखे हैं शटाहु शटाहु जो है यह मुद्गिग ऑजाफी है और भाज़िक में सुकिह व्याता है इसमें से लियागीजा भीहिम लियागीजा जो है ली जो है ये हर्फ जर्मे से है यगीजा ये फिर वो ही आगया सीगा वाहिद मजख्रगाई मुज़ार मारूफ अच्छा फिर उसके बाद है लियागीजा भीहिम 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 जो है ये फिल माजी है, अज्रन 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 अज् कफार के मौमले में क्या है वो सخت है और आपस में नरम है यही मौमिन की शान होती है कफार सहाबा कराम के मकाबले में तो फुलाद की चटान है सहाबा कराम जो है वो कफार के मकाबले में क्या है फुलाद की चटान है लेकिन अपने भाईयों के साथ इनका मौमला बिलकुल मुवार का में ब्यान की है इस से ज़्यादा ब्यान करना मुम्किन नहीं जैनिकि रूसल B дела के आप फरमाते हैं कि सहाबा कराम का आपस में कैसे वो रहम दीलना किस तरह के उनका आपस में तालूक होता है वो ब्यान कर रहे है रूसल B शुल ऐसलम ने ये पर्माया और अपने दोनों हाथों की उंगलियों को एक दूश्वे में मिला दिया यानि कि इसकी तफसीर यहाइ कि इस आयत में रसूल पाक से लिए जान बियान कर रे रसूल पाक से लिए और सहाबा कराम की यह शान अपने निदे नबी कुरीम स्लले लास्राव के और सहाबा अगराम की तौसीः परमा रहे हैं यानि उनकी सिफ्ट बयान फर्मा रहे हैं लापाग उनकी हुबियां बयान फर्मा रहे हैं अल्ला तरहा हैं कि मेरे lift पर इमान लाने वाले और उनकी सोहबत से फैज़्याब होने वाले कफार के मकाबले में बड़े बहादूर हैं, बड़े ताकतवार हैं, बड़े कवी हैं ठीक है, रसुल पाल सले में के साथ जो होते हैं यानि सहाबा ग्राम के बारे में अलब पाक परमा रहे हैं बड़े बहादूर हैं कफार के मकाबले में इस सुरत आयत में देखें कि अशिद्दा का वर्ड आया है शिद्दा, अशिद्दा शदीद की जमा होती है लवज शदीद जो है, शिद्द की तहकी करते हुए इलमा शद्दीद की तहकी करते हुए लमा अबनि-मंजूर जो हैं आपने किताब लिसानुलारब में कहते हैं और इलमा जुबैदी ये ताज Ó रूसँ में लिखते हैं शिद्द की तफ़िर क्सेरा से प्यान करते हैं, ये ये कहते हैं के शिद्धा अशिद्धा जो है ये शिद्धत कNGवत और दिल की मौKमे कानाम है शिद्धीड जो है वो इस बड़ गुमानी का शुकार हो जाता है कि जैसे कि इसलाम के ये मानने वाले बड़े बेरहम और सक्त दिल थे ठीक है हलांके ये इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं है कफार के मुकाबले में तो ये फुलाद की चटान है यानि कफार जो हैं सोरी सहबा कराम ये कफार के मुकाबले में क्या है फुलाद की चटान है इस तरह से सकते हैं लेकिन अपने भाईयों के साथ इनका मौमला बिलकुल दूसरा है कि उनके साथ तो बहुत नरम बड़े शफीग और महरबान है इनकी बहमी राफ़त और रहमत की क्याफित को जिस तरह से रुसुल पहसले में अपनी अहादीश में बियान फर्मा रहे हैं इस से ज़्यादा बियान करना मुम्किन ही नहीं है जैसे कि रुसुल पहसले में अपनी अहादीश में पर्मा रहे हैं आपस के दोनों हातों के उंगलियों का आपसमें मिला के बताया कि 2 पिस तरहां से एक है इस तरहां इनका आपसमें तालुक हैं और ये जो हदीश है ये सही बुखारी में मौजूद है इसी तरह से एक और हदीश रुस्वासिब असलम ने फर्माई है यानि मुसल्मानों की मिसाल बाहमी मुहबत और दूसरे एक दूसरे पर शफ्कत करने में ऐसी है जैसे एक जिसम अगर इसका एक अजूब बिमार हो जाता है तो सारा जिसम बुखार में मुबतला हो जाता है और इनकी निंदे काफूर हो जाती है ये हदीश ये मुत् takiक अले है यानि मुत् Squidna का मतलब होता है ये हदिस जो है सही बुखारी में भी मौजूद है और सही मुसलिम में भी मौजूद है अचा अपने रब रिकरीम के अबादत में उनके जोग और शोग का यह आलम होता था इसी तरह से कभी वो अपने रब करीम की बिज़रगी बियान कर रहे होंगे, कभी किब्रियाईी बियान कर रहे होंगे, कभी उसके बड़ाई की ग्वाही दे रहे होंगे यानि तुम जो है इमान वालों को हर हाल में अल्ह तल्ह की अबादत करते हुए पाओगे अहल इमान ने दुनिया और दुनिया की वाबस्तगियों को तो अपने दामन से जाड़ दिया है वो सिर्फ अपने खुदाबं करीम के फजल के तलबगार है उसकी रदा चाहते हैं उसकी खुशनूदी चाहते है। उसके वह सौँ उन्हें ना किसी चीज से सरोकार है और ना कुई खौछ है ना कोई आरजु है वो सिर्फ लाग तल्हा की रदा बंदी चाहते हैं अल्ला के बंदों की इस जमाद को पहचानना मुश्किल नहीं होता अल्ला थल्या ने यहां पर फ़र्माए है कि उनके चेहरों पर सज्धों के निशान होंगे यानि कि उनके चेहरों पर नूर इमान के जल्वे जो हैं वो साफ दिखाई देती हैं देखने वाला तो देखते ही उन्हें पhrकान लेता है कि ये आगोश अनगुवत के परवर्दा है ये जो हैं ये निगाहि रुषालत के फैस्ट याफता है लोगों को देखकर ही समझ में आ जाती है कि ये अल्लावाले हैं, ये नूर वाले हैं, ये इमान वाले है अच्छे यहां पर एक वर्ड आया है सीमा ठीक है यहां सीमा इससे मुराद है इससे वैसे अगर माइनी देखिना तो वो गठा सा होता है जो इदर पिशानी पर बनावा होता है लेकिं यहां पर इससे मुराद वो गठा नहीं है इससे मुराद है इससे मुराद वो नूर बात माया जो रात के वक्त बाकसरत नमाज पढ़ता है दिन के वक्त उसका चेहरा बड़ा दिलकश हो जाता है रोशन हो जाता है नूर आ जाता है उसके चेहरे पर इसमें आता है ना कजर या खराज़ा शाता हूँ यानि कि उसकी मिसाल खेती के जैसी दी गई है आयत के इसी से में अल्ट अले तो तुरात और अजील में अपने महभूप हदरत मुहमस्ट में वैसलya el-으면 की और आशाबा कराम की मिसाल एक खेती की मानिक दे दी या ठीक है, यानियों ईम्यासिव पर वो कि शूहरू के भूधेन, आश़्ूह अव्धिक अकेले थे फिर सहाबा कराम ने हज़ूर पाक सिलम की दावत को कबूल किया उनके साथ लोग आये एकटे हुए रसुल पाक सिलम मजबूत हो गए फिर यहां तक इसलम रफ़ता रफ़ता फैल गया हाँ इनकी तादाद में इजाफा होता चला गया और हर तरफ इसलम करिया तो पाक सिलम कि रफ़ता चारहा है हर सिलम तुहित का उजला पैलता जा रहा है बारो बार में ला इलाखा इलला की सदाइं गूंज रही है लेकिन कफार के घरों में क्या है सफे मातम बिच गया जो लोग जबरो तशदुत से इंसाने की तजलील करते रहते थे खुशी से उन्पर तालियां बजाया करते थे अब एकिहा के इसलाम की कामियाबी पर वो आदिशी हसद में जाग रहे हैं उनके चेहरों पर हवाईयां उड़ी हुई है उनके घैज औ घजब का आलम काबल दीद है के सहाबा कराम से महबत औ कीदत इमान की अलामत है और उनसे कीना अदावत नकी बदबोई और ये बद इनकी ह्यर्यत अंगियज कारनामों का इंकार वही लो करते थे हैं जिनके दिलों में खोट होता है, जिनके दिलों में एमान की महबबत नहीं होती जिनको इसलाम की तरक्षी से जहनी अधियत पहुंचती है थीए अब इनके बारे में इबन अभास क्या फर्माते हैं इबन अभास कहते हैं यहां पर सजदों के असर दिखाई देने का मतलब है कि उनके मुराद के उनके अखलाग वो बहुत अच्छे होती है और हजरत मुजाहिद फर्माते हैं कि उनमें खुशू और तो वाज़ होता है हजरत सदमी फर्माते हैं कि नमाज उनके चेहरों को अच्छा कर देती है खुबसूरत कर देती है, नूर से रोशन कर देती है अगर बाद इस अलब से मनकूल है कि जो रात को बाकसरत नमास पड़ेगा उसका चेहरा खुबसूरत होगा, पुर नूर होगा नेकी की वज़ा से दिलों में नूर होगा उनके ठीक हैं चेहरे पर रोशनी आती है, रोजी में किशादगी होती है, दिलों में, लोगों की दिलों में एक जोसे से मुहबत पैदा होती है, इताहाद पैदा होता है अगर तुम में बश्राद hm पैदा है, अगर तुम मेरे बंखे तो दिन्या और आखरद दोनों की कामया भी दूँगा दुनिया भी तुम्हारी होगी और आखरत भी तुम्हारी होगी और जो गुना तुमने अंजाने अंजाने में किये थे मैं वो भी माफ फर्मा दूँगा और सिर्फ गुना ही माफ नहीं किरूँगा बलकि अला तुमारे हैं कि मैं इतना नामाय आमाल में इतना सवाब लिख दूँगा कि जिसका कोई हिसाब नहीं होगा अजरियाजीम ठीक है अजरियाजीम का मतलब होता है बहुत बड़ा सवाब बहुत जादा सवाब अब अज्रियाजिम का वादा फर्मा रहे हैं अज्रियाजिम को मुफसरीन ने इस तरह से ब्यान किया है कि अज्रियाजिम वो सवाब होता है जिसके कोई हद मुकरर नहीं होती यानि इतना सवाब लिख दिया जाएगा कि पहले गुना मिटा दिये जाएंगे और फिर इतना सवाब के जिसके कोई हदी ना हूँ ला महदूत सवाब और मौमिन जम जो है इस ला महदूत सवाब अर इमान लाना और नेक अम्ल करना इसकी शर्ट होगी ठीक है? अलodles तल्य यह फॉब किन को देंगे? जो नेक अमाल करेंगे और जो इमान लाएंगे ये दो शर्तें रखी हैं Allah अला ने जिनको यह जरे अजीम अता करना है उनके लिए फिर इमान की हालत में जो अल्ला रिसुल्वासलम का दिदार करता है उसको सहाबा कहते हैं सहाबा सहाबी कहते है ना उसको तो उनके बारे में थायबाबर कर अनके पाँने के बडाबर भी नहीं हो सकता Damit बिनको छूओत निस्ट में पा small उनके बड़ाबर भी नहीं हो सकते हैं अब स्लाइदा 7 पर देखिए यह जो इसे कहले हमने पड़ा कि लामा कि अपेजित थीज़ार्बर उनकोंबाब बरमाया, जो रात के वाध बकसर, नमाज पढ़ता है, दिन के वाध उसका चहरा बड़ा दिल कश हो जाता है. यानि Allah तल्हा का वादा बिया जा रहा है और मुमिनों की बक्षीश उनकी मख्फिरत की Allah तल्हा ने वादा किया है अच्छा फिर सहाबाक आख नाम के बारे में जो है रसुल पासलेम क्या फरमाते है रिसल फाहिसलेंग उन से पनी मोहब्बत का अजिफार इस तरहां से करते हैं रिसल फाहिसलेंगी हैं रिसल फाहिसलेंगी ने फोरमया मेरे चाहजागन एक आराय में अल्ला तर्हो मेरे बाद इन को तानों तुठी का हद़त ना बना लेना जो शक्स उनसे मुहबत करता है किन से सहाबा कराम से जो शक्स उनसे मुहबत करता है वो मेरी मुहबत की वजा से इनसे मुहबत करता है और जो शक्स इनसे बूगज रखता है वो मेरे बारे में इसके दिल में जो बूगज है उसकी वजह से इंसे भूगज रखता है जिसने मेरे सहाबा को अजियत पहुंचाई उसने मुझे अजियत पहुंचाई और जिसने मुझे अजियत पहुंचाई उसने अल्ला ताला को अजियत पहुंचाई और जिसने अल्ला ताला को अजियत पहुंचाई कि वो इस जुम्ले को गोर से देखें कि लियागीज़ अभी हमुल कुफार इस पर गोर करें और इर्शादातर इस सालत मापक को गोर से पढ़ें कि क्या इशाद फर्माया गया इसके अंदर इस सुर्ट पे तैयबा की बेश्टर आयात में आपने प्यारे रिसल पासलन की सहाबा कराम की तारीफ भियान कर रहे हैं और आखरत में आखरत में आखरत ने वादा फरमा दिया इनकी बक्षिश का और अज़रिय अजीम का इसी चाना से आखरत ने एक और सुर्ट में फर्माया के वल असरी इनला इनसान लाफी खस्री इला लग जिना आमन वामर लो शौट की अश्मार्त रहे ह्टर यह में जो आखरत की नसीहत करते रहे रास्ते की मश्क्लाद पर सबर की तलकीन करते रहे तो उनके लिए जो ऑlim बज्री अजरिय जीमा बजकी अफरता है नेक्स लेक्टर की वीडियों आपके साथ जलदी शेयर की जाएगी